लुटेरो ने अब आधारकाद को नया लूट का अड़ा बनाया है सरकार की मंच्छा के विप्रीती मित्र संचालक आधारकाद के लिए मनमाना शुल्क वसूल रहे हैं अत्यदिक शुल्क के चलते गरीबूं की लोगों की जेपर डाका पड़ रहा एक नियमों के खिलाफ आधारकाद की मशीन कंपिटर अप्रेटर निजी स्थानों पर चला रहा है जिमेदार विभाग सूचना एवं प्रौद्योगी की एवं संचार विभाग के अधिकारियों ने आखे मूंद रखी है जिससे विभाग की काड़े शेली सिवालों के कड़ घरे में खड़ी हो रही यही नहीं आधारकाद की सभी मशीने बंध है केवल एक ही मशीन जो चल रही है वह भी निजी दुकान पर ऐसा ही एक मामला पंचायत समिती पिडवा मुख्याले सुनेल में आया है गाओं का निवासी राजेश राठोर पंकज नागर बबलू दांगी राहुल राठोर डिरी राठोर लखन नागर गोपाल समेत लगभग आधा दरजन युवकोंने पंचायत समिती पिडवा मुख्याले सुनेल के विकास अधिकारी डॉक्टर देवेंद्र चौदरी को ग प्रशीन को सुनेल में जैपुर विद्यूत विद्रण निगम के पास सलोतिया रोड पर निजी दुकान महाकाली मेत्र पर चला रहा है जो नियमों के खिलाफ है यही नहीं यह कमपिट ओपरेटर गरीबों से आधार कार्ड में मन माने तरीके से राशी वसूल रहा है सलोतिया निवासी राजेश राठोर ने बताया कि नए आधार कार्ड बनाने पर सौरू लिये जा रहे हैं और आधार कार्ड में संशोधन करने के सतरू लिये जा रहे हैं जो नियमो के विरुद्ध है उपखंड क्षेत्र में चल रही एक मशीन लोगों ने बताया कि सुनेल तहसील, पिडवा तहसील, रायपूर तहसील में तीन मशीने आवंटित हुई थी, एक मशीन से अमला ग्राम पंचायत में, दूसरी मशीन कोटडी ग्राम पंचायत में, तीसरी मशीन से लोटिया ग्राम पंचायत में आवंटित हुई थी, सरकार की मंशा है कि आधारकार्ड वाले करीबों से मनमाना शुल्क वसूल नहीं करें, इसके लिए यह मशीने सरकार की देखरेक में चलनी चाहिए, लेकिन जिमेदार विभागिस और ध्यान नहीं देने के कारण आध अधारकार्ड संबंदित कारियों पर कम्पिटर उप्रियेटर मनमाना शुल्क वसूल कर रहे हैं, इस संबंद में प्रोग्राम अने बताया कि में दो माह से कारियरत हूं, अधारकार्ड की मशीन ग्राम पंचायत से लोतिया में चल रही है, जबकि वास्तवित्ता यह है कि प्रोग्राम अर्द्वारा आधार मशीन की कोई मानत दरिन नहीं की गई है, आधार कार्ड की मशीन निजी दुकान सुनेल पर चल रही है, जिससे विभाग की कार्ड शेली पर सवाल खड़े होते है, इस संबंद में इस इपी सूचना प्रोध्योकी की एवं संचार विभ वाई कारिंगी?